उमा जी, राम मंदिर जो ट्रस्ट है उसका घोषणा हो गई है और बहुत सारे मतलब सवाल भी उठ रहे हैं, जैसे जो Ram Janmabhoomi न्यास जो है उसमें संतों का कहना है कि उनको जगह नहीं दी गई है और ये संतों का अपमान है। तो आप खुश हैं क्या इस ट्रस्ट से?
बहुत खुश हूँ क्योंकि ये ज़रूरी था कि एक ट्रस्ट हो और वो ट्रस्ट के लोग राजनीतिक मामलों से बिल्कुल दूर हों, उसकी पूरी एहतियात बरती गई है। बाकी ये तो सच्चाई है कि लाखों संतों ने उसमें भागीदारी की थी, लेकिन ट्रस्ट में तो सबका समावेश नहीं हो पाना था।
एक सवाल जो राजवंश को ट्रस्ट में रखा है अयोध्या के, उसके ऊपर भी संतों ने सवाल उठाया है, कहा है कि वो तो बसपा से चुनाव लड़े थे तो राजनीतिक व्यक्ति तो वो भी हैं और उनका मंदिर निर्माण के साथ कोई लेना देना नहीं था।
अयोध्या नगरी से संबंधित मसला है और भगवान राम तो त्रेता युग में हुए थे, युगों का अंतर आ गया है, लेकिन अयोध्या राजवंश को अगर लिया है तो सोच करके ही लिया है।
अच्छा, आप तो राम मंदिर मूवमेंट के साथ शुरू से लेकर जुड़ी हुई थी, आपके ऊपर केसेस भी लगे, बहुत सारी चीजें हुई हैं इस दौरान, लेकिन आप आज क्या समझती हैं कि जो ये मंदिर मूवमेंट हुआ था इसकी वजह से बीजेपी आज इस जगह पर पहुंच पाई है क्या?
मंदिर के मूवमेंट के समय पर राजनीति जम के हुई, विरोध करने वालों ने भी राजनीति की और समर्थन करने वालों को भी उसका लाभ हुआ और हानि भी हुई। जैसे हमारी तीन सरकारें गिरा दी गई, बल्कि चार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश की सरकार गिरा दी गई थी। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि इसका लाभ हुआ है, लेकिन हमने कभी मंदिर को लाभ हानि की दृष्टि से देखा नहीं। अगर हमने लाभ हानि की दृष्टि से देखा होता तो तिरानवे के चारों असेंबली का चुनाव हारने के बाद अंठानवे के लोकसभा के मैनिफेस्टो में राम मंदिर का निर्माण हम नहीं रखते, क्योंकि फिर तो वोट बैंक की दृष्टि से हमारे लिए महत्व नहीं रखता था, लेकिन आस्था की दृष्टि से महत्व रखता था, राष्ट्रीय अस्मिता की दृष्टि से महत्व रखता था। इसलिए हमने राम मंदिर को कभी राजनीतिक नजरिए से नहीं देखा।
अच्छा, बहुत सारे लोग राम मंदिर मूवमेंट के साथ जुड़े हुए थे जिसमें से आप भी हैं और भी बहुत सारे संत लोग थे, आडवाणी जी भी थे, तो अधिकांश लोग अगर आज आप देखें तो वो तो कहीं नजर नहीं आ रहे हैं और ही बाकी लोग हैं।
तो वो अब अभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी हैं, तो उनके गुरुजी अयोध्या आंदोलन से जुड़े हुए थे। जो ट्रस्ट है उसमें स्वयं मेरे गुरु भाई हैं, प्रसन्न तीर्थ महाराज, जो पेजावर स्वामी जी मेरे गुरु जी के जो शिष्य हैं। तो इसलिए आज के समय पे जिनकी जो, जैसे अमित शाह गृह मंत्री हैं, तो उसमें गृह मंत्री का भी एक रोल है और इधर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का भी एक रोल है। तो हम तो इसमें खुश हैं ना कि मंदिर का निर्माण हो रहा है।
तो कल्याण सिंह जी ने भी कुछ सवाल उठाए हैं कि ओ बी सी रिप्रेजेंटेशन भी होना चाहिए था।
ये तो एक सच्चाई है कि उस आंदोलन में सारा देश एक हुआ था और नेतृत्व जो था उस आंदोलन का, राजनीतिक नेतृत्व, उसमें ओ बी सी लीडर बहुत थे, जैसे कल्याण सिंह जी स्वयं, मैं, विनय कटियार जी और कामेश्वर चौपाल जी जो कि एस सी कम्युनिटी से आते हैं, ये सभी लोग बहुत बड़ी संख्या में थे। और ये बहुत बड़ी घटना हुई थी, क्योंकि जो गैर भाजपाई राजनीति कर रहे समाजवादी घटक के लोग थे, पिछड़े वर्ग उनके साथ थे। अयोध्या आंदोलन में ऐसा हुआ था जब पिछड़े वर्ग बीजेपी के साथ आ गए थे, और उसका कारण था कि अयोध्या आंदोलन के जो प्रमुख चेहरे थे वो अधिकतर ओ बी सी सेक्शन के थे, लेकिन जो लोग उसमें हैं वो राजनीतिक नहीं हो सकते थे। ऐसे कई कारण रहे होंगे जिसकी वजह से कोई नहीं होता तो बहुत अच्छी बात होती। मैं कल्याण सिंह जी की बात का समर्थन करती हूँ।
तो कहीं ना कहीं अनदेखी तो हुई है।
मैं अनदेखी जैसी बात नहीं कहूंगी। देखिए, मुझे आपकी बेटी की शादी हो गई, सुख से बिटिया ब्याह के चलेगी, आपको खुशी ये रहेगी, उसमें आपकी कहीं कोई अनदेखी हो गई तो वो चलेगा। तो मुझे तो इसी की बात की खुशी है कि इतनी शांति के साथ राम मंदिर के निर्माण का रास्ता निकल आएगा, ये तो मुझे चमत्कार जैसा लग रहा है। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, उस फैसले के बाद इस देश ने जिस प्रकार से एकजुटता दिखाई, उस फैसले को स्वीकार करने में वो अपने आप में एक आदर्श उदाहरण प्रस्तुत किया गया। मुझे इसी का संतोष है, इसी की भारी खुशी, इसके आगे कुछ दिखता ही नहीं है।
तो जैसे ही ट्रस्ट का घोषणा हुई उसके बाद आपका जो पहली प्रतिक्रिया थी उस समय आपने कहा था कि हमें जो है अब राम मंदिर से राम राज्य की तरफ जाना पड़ेगा, तो उससे क्या आशय आपका है?
आपने बहुत अच्छा सवाल कर दिया। हमारे देश में आजादी के पहले से ही डिवीजन हो गया था, हिंदू मुस्लिम डिवीजन। अंग्रेजों ने बहुत खूबी से उसको कर दिया था। उनको जानने के बाद उस लेगेसी को कांग्रेस ने कैरी किया। उसने कभी देश की मुख्य समस्याएं आने ही नहीं दी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे। वो हमेशा कम्युनलिज्म वर्सेस सेकुलरिज्म ही करते रहे और इसका परिणाम ये निकला कि देश की बहुत सारी आर्थिक समस्याओं की अनदेखी हुई। पहली बार ऐसा हुआ है जब संयोग देखिए कि MODI जी के प्रधानमंत्रित्व काल में ही राम मंदिर का निर्माण भी होगा और MODI मानती हूं कि अब एक बहुत बड़ी चुनौती है हमारे सामने, एक चुनौती का समाधान हो गया। अंग्रेजों के समान जमाने से चली आ रही विभाजनकारी राजनीति का अंत हो गया। सी ए के बारे में जो लोग बैठे हुए हैं शाहीन बाग में या कहीं भी देश में जो धरनों पर बैठ रहे हैं, उन्हें तो गुमराह किया गया है और जिनने गुमराह किया वो बहुत चालाक लोग हैं, उन्हें पता है सी ए क्या है। जिनने मिसलीड किया है वो सी ए को जानते हैं, जो मिसलीड हो गए हैं वो नहीं जानते हैं कि सी ए में क्या है। लेकिन ये इस चीज का समाधान हो जाएगा। लेकिन असली बात जो सामने है अब, जिसको मैं मानती हूं कि राम मंदिर अगर हमारी रीढ़ की हड्डी थी, लेकिन पेट का सवाल अभी सामने है। देश में अमीर और गरीब के बीच में एक भयावनी खाई है और इस खाई को पाटना बिल्कुल वैसा ही है जैसा राम सेतु का बनाना। इसलिए राम मंदिर और राम राज्य के लिए राम सेतु, ये एक बहुत बड़ी कठिन चुनौती है जिसमें बेरोजगारी है, भुखमरी है, अमीर और गरीब के बीच में अंतर है, कास्ट और क्लास का बायस है बहुत बड़ा इस देश के अंदर जो अभी तक खत्म नहीं हुआ, और जाति भेद मौजूद है। पहले तो जाति प्रथा थी, अब जाति भेद है और वो राजनीतिक व्यवस्था के अंदर घुसा हुआ है। कुछ खास जातियों को बहुत नीचा करके देखा जाता है।
लेकिन जैसे दिल्ली में चुनाव है तो भारतीय जनता पार्टी तो जो आप तमाम मुद्दे बता रही हैं, बेरोजगारी है और अमीर और गरीब की खाई है, उन सब मुद्दों के बारे में कोई चर्चा ही नहीं कर रही है। वहां तो सिर्फ हिंदू मुसलमान हो रहा है।
हिंदू मुसलमान हमने नहीं किया है, शाहीन बाग से शुरुआत हुई और जिस तरह से हम शाहीन बाग का समर्थन करते हैं कि आपने इसकी शुरुआत करी।
तो गोली मारो सालों को बोलना उचित था क्या?
तो डंडे से मारो प्रधानमंत्री को, ये उचित है क्या? और वो भी एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का, उन्होंने भले ही अभी इस्तीफा दिया हो लेकिन वो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और प्रधानमंत्री को डंडे से मारने की बात कह रहे हैं। तो इसलिए ये तो आप छोड़ दीजिए नहीं किसने किसको क्या कहा। दिक्कत है कि हमें कुछ भी कह दिया जाए, उनको कुछ नहीं कहा जा सकता। मैं जो बात कह रही हूँ वो कुछ और कह रही हूँ। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये सम, मैं ये कह रही कि इन समस्याओं के समाधान की चुनौती अब सामने आ गई हो, जो करेंगे MODI जी करेंगे। और मैं इसको गोल्डन पीरियड मानती हूँ भारत का, जब राम मंदिर का समाधान भी आसानी से हो गया और मुझे लगता है अमीर और गरीब के बीच में खाई पाटना यानी वो राम राज्य होगा, विषमता नहीं होनी चाहिए, डिस्पैरिटी नहीं होनी चाहिए, वो राम राज्य होगा। उसका काम भी MODI जी कर लेंगे, हम कर लेंगे।
आपकी तीस साल से ज्यादा पब्लिक लाइफ है, पॉलिटिक्स में आप रही हैं। पिछले तीस साल में पब्लिक रिप्रेजेंटेशन भी रिप्रेजेंट भी किया कॉन्स्टिट्यूएंसीज को। अभी दो हज़ार उन्नीस में चुनाव नहीं लड़ी, अब तो मंदिर भी बन जाएगा, तो दो हज़ार चौबीस में
नहीं, मेरी पब्लिक लाइफ तो पचास तिरपन साल की है, क्योंकि मैं पब्लिक लाइफ में आ गई थी छह साल की उम्र में और मेरी पॉलिटिकल लाइफ तीस साल की है। मैंने सत्ताईस साल की उम्र में पहला चुनाव लड़ा था। तो इसलिए अगर आप उस दृष्टि से देखोगे तो मैं तिरपन साल की पब्लिक लाइफ में हूँ और तीस साल की पॉलिटिकल लाइफ में हूँ। तो इसलिए मुझे एक बहुत संतोष रहता है। और मुझे यही मेरे को बाद में समझ में आया कि लोग चुनाव और राजनीति को एक कर लेते हैं कि अगर आप चुनाव नहीं लड़ रहे तो आप राजनीति नहीं कर रहे। नहीं, हमारे देश में बहुत लोग चुनाव नहीं लड़ते थे, कई बार लड़ते थे, कई बार नहीं लड़ते थे। मुझे लगा अभी नहीं लड़ना, मैं संगठन की राजनीति करती हूँ, खूब चुनाव प्रचार करती हूँ। यहाँ विधानसभा का चुनाव प्रचार किया, फिर लोकसभा का चुनाव प्रचार किया, अभी सी ए के समर्थन के कई कार्यक्रमों में गई थी। तो बिना चुनाव के भी तो राजनीति हो सकती है, फिर चुनाव लड़ लेंगे। अभी मेरी, आपको पता है शीला दीक्षित ने पहला चुनाव साठ साल की उम्र में लड़ा, मैं अभी साठ की हुई नहीं, अभी एक साल बाकी है उसमें।
तो अभी चौबीस में चुनाव लड़ेंगी आप?
वो तो बात उसमें क्या ऐसी, उसमें ऐसी क्या बात नहीं लग रही है, उसमें इसमें कौन सी बड़ी बात लग रही है। मैं चौबीस के समय पे तिरसठ साल की ही होंगी सिर्फ, जबकि कई लोग उस समय पर राजनीति शुरू करते हैं।